तो हेलो गाइस, कैसे उम्मीद करता हूँ बड़े होंगे। यह है हीरो की स्प्लेंडर और आज मैं इस गाड़ी की EMI की डिटेल बताने वाला हूँ। अगर आप इस बाइक को तेरह हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार या फिर चालीस हज़ार तक की Down Payment करके लेते हो तो पर मंथ की आपकी EMI क्या आएगी, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको शोरूम के अंदर ले जाने पड़ेंगे या कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको शोरूम की तरफ से दिए जाएंगे, वो सारी डिटेल इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो सबसे पहले जब आप शोरूम के अंदर जाओगे इस बाइक को परचेस करने के लिए तो आपको वहाँ पे पेपर दिए जाएंगे, pollution, temporary RC, insurance paper मिलेगा और एक दिया जाएगा बिल। फाइव ईयर का आपको इंश्योरेंस मिलेगा बाइक के साथ, फाइव ईयर की इंजन वारंटी दी जाएगी और पांच सर्विस आपको फ्री दी जाएगी। अब बात करते हैं इसके प्राइस की। इस गाड़ी का प्राइस है नब्बे हज़ार पाँच सौ अस्सी। अब इसके Down Payment की बात करते हैं तो अगर आप तेरह हज़ार तक की Down Payment करते हो इस बाइक को लेने के लिए तो बारह महीने के लिए जब आप फाइनेंस करवाओगे इसको तो सात हज़ार चौरानवे रुपये की आपकी EMI बनेगी पर मंथ की। अगर आप तेरह हज़ार की Down Payment करके चौबीस महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो तो तीन हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये की आपकी EMI बनेगी पर मंथ की। तीस महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो आप इस बाइक को तेरह हज़ार की Down Payment दे के तो तीन हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये की आपकी EMI बनेगी पर मंथ की। और अगर आप बीस हज़ार की Down Payment करते हो इस बाइक को लेने के लिए तो बारह महीने के लिए जब आप फाइनेंस करवाओगे तो छः हज़ार चार सौ चौवन रुपये की आपकी EMI बनेगी पर मंथ की। चौबीस महीने के लिए फाइनेंस करवाओगे बीस हज़ार की Down Payment दे के तो तीन हज़ार पाँच सौ इक्कीस रुपये की EMI बनेगी पर मंथ की। तीस महीने के लिए फाइनेंस करवाओगे इस बाइक को तो दो हज़ार नौ सौ चौंतीस रुपये की EMI बनेगी पर मंथ की। तीस हज़ार की भी Down Payment आप कर सकते हो, आपके बजट के ऊपर है, ज़्यादा है तो ज़्यादा भी कर सकते हो, कम है तो कम में भी ये बाइक आपको मिल जाएगी। तो अगर आप तीस हज़ार की Down Payment करते हो इस बाइक को लेने के लिए और फाइनेंस करवाते हो बारह महीने के लिए तो पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपये की EMI बनेगी पर मंथ की। चौबीस महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो तीस हज़ार की Down Payment दे के तो तीन हज़ार सत्ताईस रुपये की EMI बन जाती है पर मंथ की। तीस महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो आप इस बाइक को तो दो हज़ार पाँच सौ तेईस रुपये की EMI बनती है पर मंथ की। चालीस हज़ार तक की भी Down Payment आप कर सकते हो, अगर आपका बजट अच्छा है, इनकम अच्छी है तो चालीस हज़ार की Down Payment करोगे। जितना ज़्यादा आप Down Payment करते हो उतनी ही कम आपकी EMI होती चली जाएगी। तो अगर आप चालीस हज़ार की Down Payment करते हो, बारह महीने के लिए फाइनेंस करवाते हो तो चार हज़ार छः सौ चौबीस रुपये की EMI बन जाती है पर मंथ की। चौबीस महीने के लिए फाइनेंस करवाओगे इस बाइक को तो दो हज़ार पाँच सौ बाईस रुपये की EMI बनेगी पर मंथ की। और चालीस हज़ार की Down Payment करके तीस महीने के लिए फाइनेंस करवाओगे तो दो हज़ार एक सौ दो रुपये की EMI बनेगी आपकी, जो कि पर मंथ आपको पे करनी पड़ेगी। तो ये तो हो गई बात इसकी EMI और Down Payment की। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की। जब बाइक लेने के लिए आप जाओगे तो डॉक्यूमेंट्स भी आपको ले जाने पड़ेंगे। तीन डॉक्यूमेंट्स ले जाने पड़ेंगे जो सभी के पास होते हैं, आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक से जुड़ी कोई भी डिटेल। उसमें तीन चीज़ें आती हैं, चेकबुक, पासबुक और एटीएम कार्ड। अगर आप पासबुक दिखाते हो तो छः महीने का आपको बैंक स्टेटमेंट दिखाना पड़ेगा। छः महीने का नहीं है तो तीन महीने का कंपलसरी है, तीन महीने का भी आप दिखा सकते हो। आपका अकाउंट कितना भी पुराना हो, एक साल, दो साल या फिर तीन साल, करंट जो ट्रांजैक्शन है वही वो लोग चेक करते हैं, उसी के आधार पे आपको बाइक दी जाएगी। सबसे बेस्ट ऑप्शन लगता है एटीएम कार्ड वाला, उसमें आपको कुछ नहीं करना है। एटीएम कार्ड ऐड करवाने के बाद आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो ऑनलाइन हो जाएगी। जो भी आपकी EMI होगी वो मंथ टू मंथ आपके अकाउंट से कटती चली जाएगी, आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। बस आपको इतना ध्यान रखना है, जो भी आपको EMI की डेट मिले उसे दो दिन पहले आपको अकाउंट के अंदर पैसा डालना है, क्योंकि अगर आप एक दिन भी मिस करते हो तो 500 से 600 रुपए तक की आपकी पेनल्टी लग सकती है। तो इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है, जो भी आपको डेट दी जाए उसे दो दिन पहले आपको अकाउंट में पैसा डालना है। अगर है तो भी आपको चेक जरूर करना है। गाड़ी का जो आरओआई है वो दस परसेंट के हिसाब से लगाया है। अगर आपका सिविल स्कोर अच्छा होगा, आप शोरूम में जाओगे तो चेक जरूर करेंगे। सेवन फिफ्टी से ऊपर हुआ या सेवन फिफ्टी हुआ तो एट पॉइंट नाइन नाइन से लेके नाइन पॉइंट नाइन नाइन तक आपका आरओआई जा सकता है, जिससे आपकी जो EMI है वो और भी कम हो जाएगी और भी कम पैसों में आप इस बाइक को परचेस कर सकते हो। तो गाड़ी की EMI, down payment, documents और पेपर सबके बारे में मैं आपको डिटेल में बता चुका हूं। फिर भी कुछ मिस रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइज लेते हैं अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद।